नमस्कार, मैं कशिश और स्वागत है आपका मेरे खास कार्यक्रम rajnitikgaliyara में। मुद्दा है sachin pilot. देखा जाए तो पायलट का मुद्दा लगातार चल रहा है, लगातार यहाँ पर यही सवाल बने हुए कि आखिरकार कब पार्टी उन्हें आगे करेगी, कब बड़ी जिम्मेदारी दी जाएगी। और इस बीच जो बड़ी जानकारी सामने आई वो ये है कि एक बार फिर से सुखजिंदर सिंह रंधावा और यहाँ पर केसी वेणुगोपाल की बड़ी बैठक भी हुई, लेकिन उस बैठक का भी कोई भी निष्कर्ष नहीं निकला। साथ ही साथ देखा जाए तो यहाँ पर गोविंद सिंह डोटासरा ने भी साफ तौर पर कह दिया कि सरकार रिपीट होगी, लेकिन कुछ ना कुछ बड़े बदलाव करने की ज़रूरत है। अब इसके आगे देखा जाए यहाँ पर तो देश भर में सबसे बड़ा मुद्दा चल रहा है गौतम अडानी का। अब इसको लेकर कांग्रेस पार्टी लगातार हमलावर होती हुई नजर आ रही है, लेकिन अब यहाँ पर कांग्रेस पार्टी पर ही निशाना साधती हुई नजर आ रही है बाकी की विपक्ष पार्टियां, ये भी एक मुद्दा है। लेकिन जिस तरीके से आज का जो कार्यक्रम है वो पायलट को लेकर है और पायलट का लिंक यहाँ पर कैसे बन रहा है गौतम अडानी से, ये भी सवाल है। क्योंकि देखा जाए तो कांग्रेस पार्टी चारों तरफ से पूरी तरह घिर चुकी है। कहा जा रहा है कि इस मामले की वजह से जिस तरीके के सवाल राहुल गांधी, सोनिया गांधी, mallikarjunkharge पर लगातार उठ रहे हैं, उसकी वजह से होने वाले नौ राज्यों के चुनावों में काफ़ी ज़्यादा फर्क पड़ता नजर आएगा। और ख़ास करके यहाँ पर देखा जाए तो मध्य प्रदेश में और rajasthan में, तो rajasthan में सबसे बड़ा मुद्दा जो है अंदरूनी तौर पे वो यहाँ पर गहलोत और पायलट का ही देखा जा रहा है। बार बार कहा जाता है कि पायलट को बड़ी जिम्मेदारी दी जाएगी, mallikarjunkharge कोई ना कोई फैसला ज़रूर लेंगे, यहाँ पर sachin pilot को जिम्मेदारी दी जाएगी, लेकिन नहीं मिल रही जिम्मेदारी, ये भी सवाल लगातार बना हुआ है। यहाँ पर उनके जो समर्थक है अब वो लगातार यहाँ पर कहीं ना कहीं सोनिया गांधी के खिलाफ मोर्चा खोलने की पूरी तैयारियां कर चुके हैं। साफ तौर पे उनका भी कहना है कि mallikarjunkharge को भले ही जिम्मेदारी दे दी गई हो, उन्हें भले ही राष्ट्रीय अध्यक्ष बना दिया गया हो, लेकिन जो भी फैसले हो रहे हैं वो अंदरूनी तौर पर सोनिया गांधी ही लेती नजर आ रही है। और यहाँ पर भले ही वो मीडिया के सामने नहीं आ रही, लेकिन फैसले उन्हीं की तरफ से है। तो यहाँ पर पायलट को लेकर ही सवाल रहेगा। अबरार मेरे साथ है। अगर देखा जाए यहाँ पर तो अब जिस तरीके से बार बार ये कहा जा रहा है कि पायलट को ज़रूर आगे किया जाएगा, ज़रूर जिम्मेदारी दी जाएगी, लेकिन आखिरकार जो देरी यहाँ पर हो रही है उसकी क्या खास वजह मानी जा रही है? क्या अब थक चुकी है पार्टी की जो चल रहा है उसको चलते रहने देना चाहिए?
देखिए, rajasthan में विधानसभा चुनाव है। जाहिर सी बात है कि विधानसभा चुनाव को देखते हुए पार्टी के प्रभारी की बात करें या फिर कांग्रेस पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष की बात करें, वो पूरी तरीके से सतर्कता बरत रहे हैं और अभी मात्र आठ दस महीनों के भीतर चुनाव होंगे। तो जाहिर सी बात है कि इस समय अगर किसी भी बड़े नेता के खिलाफ कोई कार्रवाई की जाती है तो जनता के बीच जो मैसेज जाएगा वो पार्टी के वोट बैंक पर काफ़ी अच्छा खासा असर जो है डाल सकता है। अभी की अगर बात की जाए तो गुजर वोट बैंक को लेकर के भारतीय जनता पार्टी जो है लगातार काम कर रही है। देवनारायण कॉरिडोर को लेकर के खुद प्रधानमंत्री जब सत्ताईस जनवरी को rajasthan के दौरे पर थे तो उन्होंने कई तरीके से बातें की और गुजर समाज के वोट को जो हासिल करने की कोशिश की। लगभग आप कह सकते हैं कि पचास से साठ सीटों पर उनकी तादाद जो है तीस से चालीस प्रतिशत है। तो जाहिर सी बात है कि उनका अगर वोट बैंक बीजेपी की तरफ शिफ्ट होता है तो सत्ता में आने के लिए काफ़ी ज़्यादा आसानी पैदा हो सकती है। और इसी वजह से कांग्रेस पार्टी की एक बड़ी मजबूरी है कि वो sachin pilot या ashok gehlot दोनों के खिलाफ किसी भी तरीके का कोई फैसला फिलहाल इस वक्त लेने के बिल्कुल भी इस स्थिति में नहीं है, क्योंकि ashok gehlot के साथ भी ओबीसी वर्ग का एक बड़ा तबका है। और अभी की अगर बात की जाए तो rajasthan विधानसभा के जो आ, कुल सदस्य उनमें से लगभग 50 सदस्य ओबीसी वर्ग से आते हैं। तो ऐसे में अगर ashok gehlot के खिलाफ कोई कार्रवाई की जाती है तो वोट बैंक के लिहाज से एक बड़ा झटका और एक बड़ा रिस्क जो है कांग्रेस पार्टी के लिए हो जाएगा। और इसी वजह से लगातार कहीं ना कहीं इस मुद्दे को जो है ठंडे बस्ते में डाला गया है। और कांग्रेस पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष होने के नाते mallikarjunkharge लगातार ये बातें कह रहे हैं कि आने वाले समय में जल्दी इस मुद्दे को सुलझा लिया जाएगा, लेकिन अब तो चुनाव भी नज़दीक है, तब तक अगर फैसले नहीं लिए जा रहे हैं तो जाहिर सी बात है कि चुनाव में भी ashok gehlot के ही चेहरे पर जो है कांग्रेस पार्टी उतरेगी। sachin pilot के हिस्से में फिलहाल अभी भी इंतज़ार करना है।
लेकिन अगर देखा जाए तो यहाँ पर बड़ी बैठकें लगातार हो रही है। अभी भी यहाँ पर सोमवार को बैठक हुई थी, सुखजिंदर सिंह रंधावा, के सी वेणुगोपाल और बड़े-बड़े लोग भी मौजूद थे और यहाँ पर गहलोत को भी आना था, लेकिन एंड टाइम पर उन्होंने मना कर दिया, वो नहीं पहुँच पाए। और यही कहा जा रहा था कि शायद यहाँ पर गहलोत को आगे क्या कुछ करना है चुनावों से पहले, पायलट को क्या करना है और किसी और नेता को क्या कुछ करना है, इस पर सारी चीज़ें फिक्स होगी। लेकिन देखा जाए तो अजय माकन के सामने भी यही चुनौती थी, अब सुखजिंदर सिंह रंधावा के सामने भी यही चुनौती है। तो क्या लगता है कि mallikarjunkharge तो नहीं कर पा रहे इस चुनौती को पार, तो कि सुखजिंदर सिंह रंधावा कर पाएंगे, पायलट को आगे कर पाएंगे? क्योंकि उन्हें क्या दिखाई नहीं दे रहा है कि पायलट को अगर आगे बढ़ाया जाता है चुनावों से पहले तो पार्टी को फायदा हो सकता है।
देखिए, sachin pilot को अगर इस लिहाज से देखा जाए तो लगातार उनको आगे किया जाता रहा है, चाहे हिमाचल प्रदेश चुनाव में देखें उनको पर्यवेक्षक बनाया गया, उनके नेतृत्व में कांग्रेस पार्टी ने चुनाव लड़कर जो है जीत भी हासिल की और आज जो है लगभग आप कह सकते हैं कि एक राज्य में और कांग्रेस की सरकार आ गई। तो जाहिर सी बात है कि sachin pilot को इस तरीके के मौक़ों पर आगे ज़रूर किया जाता है, लेकिन पद देने की जब बारी आती है तो कहीं ना कहीं कांग्रेस पार्टी इसमें कोताही करती नजर आती है। और इसी के नतीजे में आप कह सकते हैं कि एक डर और एक खौफ का माहौल ज़रूर है कि अगर गुर्जर समाज के तमाम लोग पूरी तरीके से आप कह सकते हैं कि यहाँ पर जो है पार्टी के खिलाफ चले जाते हैं तो जाहिर सी बात है कि एक बड़ा उलटफेर की स्थिति भी पैदा हो सकती है। हालांकि इस समय कहा जा रहा है कि कांग्रेस पार्टी rajasthan में तमाम जो है वो ऐसे विधायकों को लेकर के ख़ास तौर से जो है काम कर रही है जो विधायक लगातार गुटबाजी में बटे हुए, क्योंकि इस समय कहा जा रहा है कि यहाँ पर अशोक चांदना से लेकर के कई बड़े ऐसे विधायक हैं जो लगातार अब sachin pilot की हिमायत में बोलते नजर आते हैं। तो ये ashok gehlot के लिए खुले तौर पर एक बड़ी चुनौती है कि अगर इस तरीके की जो है लगातार उनके रवैयों में अगर तब्दीली नहीं आती है तो जाहिर सी बात है कि विधायकों का ये रद्द अमल जो है वो एक तरीके से ashok gehlot को भारी पड़ता नज़र आ सकता है और इसके लिए उन्हें तैयार भी रहना चाहिए। अगर चुनाव के नतीजों के बाद भी sachin pilot के जो समर्थक तमाम विधायक हैं वो पूरी तरीके से जो है आप कह सकते हैं कि अपनी अपनी सीटों से जीत करके आते हैं, तो फिर एक दबाव की स्थिति पैदा होगी ashok gehlot पर कि वो मुख्यमंत्री कैसे बन पाएंगे, क्योंकि अगर sachin pilot के समर्थन के तमाम लोग जीत करके आएंगे तो जाहिर सी बात है कि वो पूरी तरीके से आप कह सकते हैं कि मुख्यमंत्री पद को लेकर एक बार फिर से दावेदारी करते नजर आएंगे।
एक और आखिरी सवाल रहेगा, क्योंकि चुनाव है और सिर्फ बात कांग्रेस पार्टी की नहीं है, बात बीजेपी पार्टी की भी है। तो बीजेपी पार्टी में जिस तरीके से वसुंधरा राजे हो गए और यहाँ पर सतीश पुनिया, गजेंद्र सिंह शेखावत, तीनों में अंदरूनी कलह देखने को मिल रही है, उधर पायलट गहलोत में, तो आखिरकार इसका फायदा कौन सी पार्टी एक दूसरे पर उठाती नजर आएगी चुनावों के समय?
देखिए, बीजेपी इस पूरे खेल में अगर बीते दो तीन महीनों की बात की जाए तो कई तरीके से योजनाएं और आप कह सकते हैं कि जब निर्मला सीतारमण ने बजट पेश किया तो, तो उस लिहाज से अगर देखा जाए तो rajasthan को कोई विशेष पैकेज तो नहीं दिया गया, लेकिन अब माना यह जा रहा है कि 10 फरवरी को जो ashok gehlot बजट पेश करने जा रहे हैं उसमें कहीं ना कहीं rajasthan के लोगों को लुभाने के लिए कई तरीके की योजनाएं जो लाई जा सकती है। और इसमें अगर माना जाए तो congress पार्टी के इस बड़े उथल-पुथल का सीधे तौर पर फ़ायदा भारतीय जनता पार्टी को मिल सकता है। और अभी की अगर बात की जाए तो बिल्कुल इस तरीके के आसार भी नजर आते हैं।
जी। आ, तो यानी कि कहीं ना कहीं अगर देखा जाए तो पायलट को जिम्मेदारी मिलेगी नहीं मिलेगी, ये भी अभी कहीं ना कहीं अभी फिर से सवाल बना हुआ है। तो यही कहेंगे कि आ, चुनाव बहुत नज़दीक है, दोनों ही पार्टी में अंदरूनी कलह लगातार चल रही है, लेकिन उस पार्टी में यानी कांग्रेस पार्टी में mallikarjunkharge किस तरीके से पायलट या गहलोत पर फैसला लेते हैं ये देखना होगा आने वाले समय में। लेकिन अब आपकी क्या राय है कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और बाकी खबरों के लिए देखते रहिए Next9news।